हेलो दोस्तों, कैसे हो? मजे में? यार मजे में चाहिए। God bless you brother sisters, खुश रहो, बुल्ले लुटो। <clears throat> लेकिन हमारे driver भाई बुल्ले नहीं लुट रहे, परेशान है। और कुछ ऐसी ऐसी बातें जब सामने आती हैं तो और दर्द होता है। आज हम एक बात करेंगे, एक डॉक्टर साहब ने वीडियो निकाली ओला पार्टनर्स की सक्सेस में, उन्होंने कैसे ओला को स्टार्ट किया, कैसे मेहनत करी, किस तरह से उठाया उस कंपनी को उन्होंने ओला को, किस तरह से driver को इंसेंटिव्स दिए, ऊपर से नीचे लाए, एक लाख दिए, तीस हजार किया, और driver को मालिक समझते हैं, मतलब कुछ ऐसी ऐसी बातें। डॉक्टर साहब हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, ये कुछ गलत बोल दिया आपने। आपका जो ये स्क्रिप्टेड राइटर है या जिससे भी आपने स्टोरी सुनी होगी ना, तो वो दो तीन चीजें इसमें जो आपने driver के प्रति बोल दी, ओला से संबंध है, ओ, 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 driver स्ट्राइक करते हैं, ओला मना लेती है, driver ये करते हैं, ओला मना लेती है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं डॉक्टर साहब, ओला ताला लगा के भाग जाती है, ऑफिस में लॉक करके भाग जाती है। ऐसा ही होता है आपकी ओला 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 ओला, ऐसी ही करती है आपकी ओला। जब driver स्ट्राइक करते हैं तो वो लॉक लगा के भाग जाती है। अभी बताता हूं ये ओला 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 क्या करती है आपकी ड्राइवरों के लिए। है चार लाख गाड़ियां है ना, आपने कहा था चार लाख गाड़ियां, ऊपर क्या कहा था, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक लाइन लगा दो तो इनकी इतनी गाड़ियां हैं। अरे डॉक्टर साहब, इतनी गाड़ियां जो है ना, उसके बीच में कुछ गाड़ियां ऐसी हैं जिनके जिनके ड्राइवर्स ने आत्महत्या कर ली, वो नहीं बताया आपने। चार लाख गाड़ियां हैं, ऐसे जोड़ दो। ola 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 ola, उड़ गई तुम्हारी ओला। आए बड़े ओला वाले। अरे कभी ड्राइवरों से तो पूछ लो कि ड्राइवरों को मालिक समझते हैं? Bindra जी driver को मालिक समझते हैं? ओ my God, doctor साहब रिसर्च कर लो जरा इसके ऊपर। अरे वो तो driver को driver भी नहीं समझते सर, आप कहां। चलो दूसरों का छोड़ो, मैं अपना एक्सपीरियंस बता देता हूं। आपकी ओला किसी भी driver को फ्रॉड पेनल्टी लगाती है, फ्रॉड बना देती है। ये ऊपर लिंक आ रहा है डॉक्टर साहब, पढ़ लेना जो भी आपका ये देखते होंगे। लाइव चल रही है वो वीडियो, लाइव फोन किया मैंने, दो सौ अस्सी रुपए की मुझे पेनल्टी लगाई उन्होंने। मैंने जब पूछा उनसे कि ये फ्रॉड पेनल्टी किस लिए लगाई, उनके पास जवाब नहीं था। ola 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 ola, आपकी ओला के पास जवाब नहीं था उसका, समझे?
साफ बोला उन्होंने, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। मैंने उनसे बोला कि कम से कम फ्रॉड तो हटा दो, हमने फ्रॉड क्या किया, मुझे ये तो बता दो कि मैंने फ्रॉड क्या किया। डॉक्टर साहब, आपकी ओला ने नहीं बताया हमें कि हमने फ्रॉड क्या किया। शायद मालिकों को नहीं बताते ना, है ना, आपकी आपकी राय के हिसाब से कि हम लोग तो हम ऐसा संबंध है, हमें वो मालिक समझते हैं। डॉक्टर साहब गलत बोल गए आप, थोड़ा रिसर्च कर लेना था इसके बारे में। मुझे काफी भाइयों के रिव्यूज आए कि डॉक्टर साहब ने एक वीडियो बनाई है और उसमें ये बातें बोल दी गई हैं। डॉक्टर साहब आपने खुद बोला एक लाख सवा लाख driver कमाता था, धीरे धीरे सत्तर हजार तीस हजार, आज तीस हजार पे driver आ गया है, धीरे धीरे करते करते नीचे डाउन आ गया है। तो आप खुद सोचो कि जिस आदमी को एक लाख रुपए का एक आदमी ने लालच दिया, उसको अब तीस हजार पे लेके आ गया है। आपने खुद बोला नौकरी छुड़वा दी। सर आपने अपनी जुबान से ही बोला ये सब चीजें कि एक आदमी नौकरी छोड़ के काम करता है एक लाख रुपए के लिए, उसके बाद वो तीस हजार पे आ जाता है। तो आप कैसे, मतलब तो वो आदमी कैसे सरवाइव करेगा डॉक्टर साहब? आप खुद बताओ जरा, इस बारे में सोचो कि आपने खुद बोला एक लाख से तीस हजार तक लिया है, उसके बावजूद भी driver से संबंध बहुत अच्छे हैं। डॉक्टर साहब कहां से अच्छे हैं? वाक्य में बहुत अच्छे हैं डॉक्टर साहब, वाक्य में बहुत अच्छे हैं। लोग आत्महत्या कर रहे हैं अपनी गाड़ी की किस्त चुकाने के लिए, लोग मर रहे हैं दिन रात, क्योंकि ये किस्त तीन साल, आठ साल, तीन साल, पांच साल तक के लिए बंद बंद जाती है। मर रहे हैं लोग, क्यों? क्योंकि उन्होंने जो डाउन पेमेंट है ना, किसी ने बीवी के गहने रख दिए डॉक्टर साहब, किसी ने झोपड़ी बेच दी अपनी, किसी ने अपना मकान गिरवी रख दिया, सिर्फ इसलिए कि हम कमाएंगे एक लाख तो सब कुछ चुका देंगे। आपने खुद बोला कि यही सोचा सबने कि चलो यार डाउन पेमेंट भी ले लो, बस जब बाद में एक वो तीस हजार रुपये आ गया तो आप सोचो वो driver कभी अपनी झुग्गी छुड़ा पाएगा, अपनी जनानी के गहने छुड़ा पाएगा, अपना घर जो गिरवी रख दिया वो छुड़ा पाएगा? Ola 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 ही ले गए सब कुछ। डॉक्टर साहब I respect you, I respect your all videos, but इस बार गलती हो गई सर। तो प्लीज रिक्वेस्ट है, आपने अच्छा बोला, मना नहीं कर रहा मैं, सब कुछ ठीक है, अगर उन्होंने मेहनत करी, कंपनी बनाई, सब कुछ करी, बट जब ड्राइवरों के ऊपर बात आती है ना, तो आपने ये नहीं बोलना था उनको, आपने ये गलत बोल गए कि उनका संबंध हमारे से अच्छा है। सर कोई अच्छा नहीं है। ओला लीजिंग के driver आत्महत्या कर रहे हैं डॉक्टर साहब। तो डॉक्टर साहब आखिरी में यही कहूंगा कि आपने ऐसी दो बातें बोल के ड्राइवर्स के जख्मों पे नमक लगा दिया है। आपको लोग सुनते हैं, हम भी सुनते हैं, मोटिवेट होते हैं सुन के, लेकिन जो दो बातें वो आपने बोली वो हमें दर्द लग गई कि जिनको पूरी दुनिया सुनती है, सब कुछ करती है, उन्होंने सोचा ही नहीं है बोलते हुए कि आप ओला uber यूज नहीं करते, आपको नहीं पता driver का क्या दर्द है, आपको नहीं पता स्ट्राइक क्या स्ट्राइक होती है। आप भी तो इंडिया में रहते हो, है ना? अगर आप बॉम्बे में रहते हो, बॉम्बे में तो पिछले 20 दिन स्ट्राइक रही थी, 20 दिन स्ट्राइक रही थी पीछे, लखनऊ में 20-25 दिन रही, दिल्ली में आए दिन स्ट्राइक्स होती रहती हैं मेट्रो सिटीज में। तो सर आपको इस बारे में पता ही होगा ना। अगर हम लोग खुश होते तो क्या हम लोग सड़कों पे आते? नहीं। तो इतना ही कहूंगा Bindra जी, हम सब मजबूर हैं, गाड़ियों की ईएमआई भरनी है हमें, और जो डाउन पेमेंट हमने अगर किसी से लेकर के ले रखी है तो उस वजह से हम ज्यादा फंस गए। तो अगर हम यहां से अब निकलते हैं तो एक, एक लॉस होता है, एक लॉस होता है जिसको आप झेल सकते हो, बट एक ये ऐसा लॉस होता है ये आपको माइनस में लेके जाता है। आपका घर, आपका परिवार सब बिखेरू बिखेरू हो जाएगा अगर वो आदमी इस गाड़ी को छोड़ देगा तो। लेकिन फिर भी मैं अपने भाइयों से कहूंगा कि भाइयों हिम्मत करो, कुछ ऐसा काम करो जिसमें हमने अपने परिवार का लालन पोषण करने की हमें हिम्मत मिले और हम उस काम को अच्छे से कर सकें। कुछ ऐसा काम हम ढूंढें जो हम अपनी अपनी काबिलियत के हिसाब से कर सकें। ये प्लेटफॉर्म जो भी है ये सिर्फ एक पार्ट टाइम का प्लेटफॉर्म है जिसको सिर्फ उसके नजरिए से करते हैं हम। ये कोई फुल टाइम करने वाला काम नहीं है। अगर हम फुल टाइम इसको करेंगे तो हम लोग इसके अंदर घिस-, घुसते जाएंगे, घुसते जाएंगे, घुसते जाएंगे और अंदर घुस घुस के डिप्रेशन का शिकार हो जाएंगे। चौदह चौदह घंटे ड्राइव करेंगे, अपनी तबीयत खराब करेंगे और ola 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 करेंगे। ठीक है, ये बात है।
मैं उन भाइयों से रिक्वेस्ट करूंगा, हाथ जोड़ के सब ड्राइवरों से, कि भाइयों स्ट्राइक करके या आत्महत्या करके या कुछ और ऐसा करके कुछ नहीं मिलने वाला है। अगर हम प्रैक्टिकली सोचें, पैसा तो काम करके ही मिलता है, तो जरूरी नहीं है हमें एक ही काम करना है। तो अपना दिमाग, आंखें और कान खोलो, और दुनिया में बहुत से ऐसे काम हैं जो हम गाड़ी चलाते चलाते साथ साथ में छोटे बड़े कर सकते हैं, तो हमें वो साथ साथ में करने चाहिए ताकि हम अपना इनकम ऑफ सोर्स बढ़ाएं। ठीक है, मैं पूरी कोशिश करता हूं आपको हमेशा ये बताने की छोटे छोटे काम कैसे कर सकते हैं। छोटा छोटा काम करो दोस्तों। कोई किसी को बोलने का स्किल है तो वो एलआईसी एजेंट बन जाए, किसी को और मार्केटिंग का स्किल है तो वो अपनी गाड़ी में छोटे मोटे प्रोडक्ट रख सकता है, किसी को कोई स्किल है, किसी को कुछ है, सबकी अपनी अपनी एक ना क्षमता होती है, तो अपनी उस क्षमता को बाहर निकालो और दोस्तों कर दिखाओ ये काम। और इस काम को जैसे इन्होंने हमें इस्तेमाल किया, एक लाख से तीस हजार तक लाए, किया ना इस्तेमाल, तो वैसे ही गाड़ी खड़ी कर दो कि भाई अब मेरी मर्जी होगी, अगर सर्ज होगा अच्छा पैसा मिलेगा तो चलाऊंगा, नहीं तो नहीं चलाऊंगा। लेकिन दोस्तों उस, उस लायक हमें बनना है, उस लायक हमें बनना है। सामने वाले को जब जवाब देना होता है ना, तो उस लायक हमें बनना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, आगे निकलना पड़ता है। तो दोस्तों मैं यही कहूंगा कि इसको अपनी मजबूरी ना बनाएं, इसको अपनी हिम्मत बनाएं और आगे बढ़े जिंदगी में। और ना किसी को कुछ समझ आए तो भाई की फर्स्ट वीडियो से लास्ट आज तक की वीडियो देख लो यार। मैं भी आप ही की तरह फंस चुका था इन चक्करों में, लेकिन भगवान का शुक्रगुजार है, बाहर निकले, अपनी सोच बदली और आज और काम करते हैं हम, और इसको हम पार्ट टाइम करते हैं, नहीं तो मैं चलाता भी नहीं कई बारी। पूरे महीने में अगर मैं इसको अगर हिसाब लगाऊं तो पूरे महीने में मैं मुश्किल से इसको पंद्रह दिन मुश्किल से चलाता हूं, और वो भी बस हाफ डे, वो भी इसलिए कि आप लोगों को मैं अपडेट देता रहूं कि क्या चीज चल रही है ऐप के अंदर, क्या चीज कस्टमर का एक्सपीरियंस आ रहा है और क्या चीज बढ़ रही है, क्या चीज घट रही है, इसके लिए, क्योंकि जो बेड़ा उठाया मैं उसको भी कंटिन्यू रखूं। तो दोस्तों बात यही है कि अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखो, सब कुछ ठीक होगा। ये मीटर लगाया है हमारी गाड़ियों में सरकार ने, इसका यूज करो, हम इसके थ्रू भी गाड़ी सवारी ले जा सकते हैं। अपने कस्टमर बनाओ, अपने कस्टमर के अपने कस्टमर लेके जाओ।
ओला uber भी तो बना ही रहा है ना अपने कस्टमर, तो आप भी बनाओ। आपको किसने मना किया है भाई? जब आप, आपके पास पूरा प्रॉपर कमर्शियल गाड़ी है, है taxi है, कमर्शियल लाइसेंस है, सब कुछ है, बैज है, तो एक एक चीज आपके पास है, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन है आपके पास, तो डर किस बात का है? ट्रैवल वालों से मिलो, होटल वालों से मिलो, अपने भाइयों से मिलो, अपने इंटरनेट पे डालो, फेसबुक पे डालो, व्हाट्सएप पे डालो, हर जगह डाल दो। क्यों? बस हो जाएगा एक दिन काम। मेहनत करो, हिम्मत करो, सब होगा। I hope कि मेरे भाई लोग इस चीज को समझे और कुछ हटके करें ताकि हम इस दलदल से निकल सकें। एक चीज और, हो सकता है किसी भाई को इस चीज से प्रॉफिट भी होता हो, ऐसा नहीं होता, क्योंकि इसके साथ जब इतने लाखों driver जुड़े हुए हैं तो हो सकता है किसी की लोकेशन अच्छी है, किसी का लक, लक काम कर रहा है ना, काफी चीजें होती हैं, तो कोई ठीक भी चल रहा हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ठीक है, उन्हें चलने दो। बट कहने का मतलब यही है कि दूसरों को देख के अपना झोपड़ा मत जलाओ ना भाई। सब चीज सबके लिए नहीं बनी होती, हमें यह समझना चाहिए। ओके दोस्तों, बहुत प्यार देते हो आप मेरे को, थैंक यू सो मच. इसी के साथ हमारे पचास हजार सब्सक्राइबर्स भी पूरे हो गए और मुझे लगा कि इसका मुझे जवाब देना चाहिए, क्योंकि जो चीज गलत होती है उसका जवाब हमेशा दो, ताकि सामने वाले को पता लग सके कि ये चीज गलत हो गई। ओके दोस्तों, नमस्कार। बताना जरूर आपको कमेंट सेक्शन में वीडियो कैसी लगी।